उनका मानसिक इस्तित्य ठीक नहीं है RSS एक राष्टवादी संगठन है एक राष्टवादी संगठन की तुल्ना उन्होंने आतंकवादी संगठन से की है जो सर्तन से जुदा करने की बात करता है जो गजवाहिंद की बात करता है रास्तवादी संगठन पर इन्होंने उगली उठाया है इनको एस्पी क्या सिपाही रहने का दिकार नहीं है ऐसे संगठन के कारी पितुन्ना एक नोन आतंगवादी संगठन पीएफाई से करना वो देश को तोड़ने में लगा है क्या मतलब है इसका भारत मा को स्रेष्ट बनाने वाला जिस संगठन के खिलाब पटना के स्सपी के दुवारा इस तरह का ब्यान दिया गया यह त्यन ही दुरबागपून है इनके खिलाब तुरंद सिग्र कारवाई किया जाए और तुरंद पटना के सस्पी से इसको हटाने का निर्देश देने की किरपा करें आज पटना के सस्पी ने विवादी द्यान दिया है उन्होंने आरेसेस की तुल्ला आतंकवादी संगठन से की है आरेसेस एक राष्टवादी संगठन है जो देश प्रेम सिखाती है देश पर मर मिटने की जज़वा पैदा करती है लोगों में एक राष्टवादी संगठन की तुल्ला उन्होंने आतंकवादी संगठन से की है जो सरतन से जुदा करने की बात करता है जो गजवा हिंद की बात करता है, जो जहाद की बात करता है, जो उसके मन मस्तिक्स को नहीं मानता है, उसको जीने का अधिकार नहीं है इसलिए ऐसे पदादिकारी को पद पर रहने का कोई अधिकार नहीं है माननी ये प्रधान मंत्री जी का प्रोग्राम है आउने वाला था और तेरा इस भी भी सिरियल बलास्ट हुआ था मैं मांग करता हूँ कि ऐसे पदादिकारी पर कारवाई हो एक बहुत बड़े खडियंत्र की बात थी जो नहीं सफल हुआ परमात्मा के किरपासे और इसकी सीवी आई जाच हो और ऐसे पदादिकारी पर अविलम सक्त से सक्त कारवाई हो और ये माफी मांगे एक रास्तवादी संगठन पर इन्होंने उगली उठाया है इनको एसपी क्या सिपाई रहने का अधिकार नहीं है बरखास्त किया जाए बरखास्त किया जाए ऐसे एसे एसपी को यहां रहने का कोई अधिकार नहीं है पटना के SSP का बयान जिसमें उन्होंने RSS के कारियों की तुलना PFI की टेनिंग से की है ये बिलकुल गहर जिम्यदारना भर्सना योग है और मैं इसकी बहुत भर्सना करता हूँ मेरे लोग सवाचेतर के SSP हैं और RSS एक प्रामानिक राश्वादी संगठन देश के विकास के लिए देश के उत्थान के लिए आतंकवाद की लड़ाई में संग्य कारिकत्ना ने अपना जीवन होंग किया है और ऐसे संगठन के कारिके तुलना एक नोन आतंकवादी संगठन पिएफाई से करना वो देश को तोडने में लगा है क्या मतलब है इसका नैं इसको बहुत भरस्ता करता हूं यह बिलकुल स्विकार यह नहीं है हमें इस जानकर खंतोश मिला है कि पुलिस में बड़े पता जिकारियों ने को लोटिस किया है हम उमीद करते हैं कि इस पूरे मामले पर गंवीरता से विचार कर कुछी कर रहे हैं कि इसस्पी पटना इस में बड़ी इर्रस्पॉंसिबल और आज इस तरह पटना के सस्पी के दुवारा यह ब्यान दिया गया कि संग और प्याइफाई में बहुत फरक नहीं है यह अत्यनित दुरबागपुन है और इस मानिय मुकमंतरीजी से कि इनके खिलाब तुरंद सिग्र कारवाई किया जाए और तुरंद पटना के सस्पी से इसको हटाने का निर्देश देने की किरपा करें क्योंकि बिहार में या देश में जिस तरह संग के दुवारा लगातार देश को स्रेश्ट बनाने का काम किया जा रहा है और देश में आप देखते होंगे कि जब भी जवरत पड़ती है तो इस देश को आगे बढ़ाने में संग आगे खड़ा होता है और साती साथ संग का संग एक ही चीजों की पूजा करता वह सिर्फ और सिर्फ भारत माता की पूजा करता है तो भारत मा को स्रेश् झाल झाल